बऱ्याच वर्षानंतर इथे गाण्याची संधी मिळते, सेवा करण्याची संधी मिळते. त्याबद्दल आमचे मित्र श्री अमर मोपकर यांचा मी आभारी आहे. मोपकर कुटुंबियांनी ही संधी मला दिली. आपल्यासमोर राग यमन सादर करतो.
नमस्कार, रागगिरी वीकेंड इंटरव्यू सीरीज में एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। इस हफ्ते हमारे खास मेहमान हैं Rupesh Gawas जी। बहुत ही आ, लाजवाब संगीत परंपरा से जुड़े हुए हैं क्योंकि तमाम गुरुओं का आशीर्वाद इनको मिला है और अपनी जो खुद की संगीत यात्रा है उसके भी कई अहम पड़ाव हैं, उन सब के बारे में बातचीत करेंगे। लेकिन सबसे पहले Rupesh जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
नमस्कार, धन्यवाद।
तो आ, यूं तो मुझे ये पता ही है कि आपने कम उम्र से ही गायकी की, मतलब गायकी की शिक्षा लेनी शुरू कर दी थी। आनंद जी, प्रकाश जी जो आपके आ, शुरुआती गुरु रहे और उसके बाद फिर आ, कई बड़े गुरुओं का आपको आशीर्वाद मिला है, वो सब कुछ समझेंगे।
जी जी।
लेकिन ये समझना सबसे ज्यादा जरूरी है कि ये संगीत शुरू हुआ कैसे था आपका।
जी। देखिए, वैसे तो मैं Goa से बिलोंग करता हूँ। Goa का एक नॉर्थ में Sattari नामक तालुका तहसील में Keri नाम का एक ग्राम है। तो हमारे गांव में वैसे देखा जाए तो Goa में हर घर में संगीत होता है, चाहे चाहे वो आध्यात्मिक परंपरा से हो, फोक म्यूजिक से हो। Goa की भूमि में ही पूरा संगीत है। हर घर में आपको हर बच्चा कहीं ना कहीं मंदिर में भजन गाने वाला, नहीं तो कुछ ना कुछ फोक इंस्ट्रूमेंट, तबला, झांझ, मंजीरा कहते हैं, हारमोनियम बजाने वाला है मिलेगा। वैसा ही माहौल मेरे गांव में, जो मेरे गांव का नाम है Keri, वहां पे था। और बचपन से भजन और कीर्तन जो मंदिरों में होता था, और हमारे घर में भी सावन के महीने में भी आध्यात्मिक कुछ पोथी पढ़ते थे बुजुर्ग जो हमारे थे। तो वैसे संगीत के संस्कार बचपन से ही हमारे यहाँ होते थे और उसी में ही हम मंदिर में अगर भजन चलता है, मंदिर में अगर कुछ त्योहार है, अगर मंदिर में कुछ नाटक का कार्यक्रम है तो वहाँ पे हम लोग जाते थे और सुनते थे संगीत। और जो बुजुर्ग वहाँ पे जो लगन से भगवान की भक्ति करते थे, भगवान के भजन गाते थे, उनके साथ बैठते थे और वहां से एक रुचि उत्पन्न हो गई। और इस माहौल के वजह से आगे चलकर मैं शास्त्रीय संगीत की शिक्षा ग्रहण कर सका हूँ। अभी तक तो चल रही रही शिक्षा। तो ऐसा वातावरण हमारे गांव में था। पूरे गोमंतक में अगर आप देखिए तो ऐसा ही वातावरण है। हर घर में कोई ना कोई गाता बजाता कोई ना कोई है, चाहे वो क्रिश्चियन कम्युनिटी से है तो कोई ना कोई इंस्ट्रूमेंट बजाता है, कैरोल सिंगिंग होता है उनका खुद का, जो चर्च में सिंगिंग होता है वो भी करते हैं। और बाकी लोग हैं, चाहे वो लोक संगीत के माध्यम से हो, हर त्योहार होता है वहां पे पार्टिसिपेंट होते हैं। और बच्चों जो होते हैं जो लोक संगीत यानी भजन कीर्तन से अपनी संस्कृति से जुड़े हैं और ऐसे ही संस्कार मुझ पे हो गए और इसी के वजह से मैं शास्त्रीय संगीत की शिक्षा ग्रहण कर सका।
और क्या परिवार में भी कोई इस तरह की पृष्ठभूमि थी, कोई बैकग्राउंड फैमिली में भी था?
नहीं, परिवार में तो मेरे परिवार में ऐसे प्योर म्यूजिक की शिक्षा और प्योर म्यूजिक में कोई नहीं है। मेरे पिताजी म्यूजिक में रुचि रखते थे, लेकिन मेरे माताजी उनको संगीत की मतलब संगीत में रुचि है। उनके पिताजी उनके पिताजी, माताजी कहती थी और मेरी नानी भी कहती थी कि उनके पिताजी गांव में जो संगीत नाटक होते थे, चाहे वो सौभद्र हो, मृच्छकटिक हो, ऐसे नाटक होते थे गांव में, तो उस नाटक में स्त्री भूमिका करते थे। लेकिन मेरे मामा भी कहते थे कि वो स्त्री भूमिका करते थे। और मैं बचपन में बहुत छोटा था, तभी मैं सिक्स स्टैंडर्ड में था, तो मैं बाल भवन में Anand Mhaskar जो मेरे पहले गुरु, उनसे मैं तबला सीखता था। तो अम, मेरे जो नाना थे वो एक बार घर आए थे, उन्होंने पूछा मुझे क्या क्या सिखाया तुमको, तो मुझे याद है मैं छोटा था, तुमको चौताल सिखाया क्या, ऐसा उन्होंने मुझे एक बार बोला था। और माँ जी कहती थी, हमारे मामा कहते हैं, बाकी जो सगे सब है वो कहते थे कि वो संगीत नाटक में काम करते थे, वो उन्हीं की बदौलत से शायद वो हमारे जनरेशन में म्यूजिक का, म्यूजिक में रुचि उत्पन्न होना आया रहेगा। लेकिन मेरी दीदी बड़ी बहन है, वो सीखी नहीं थी।
उसका आवाज बहुत ही एकदम सुरीला है। वो अ, स्कूल में जो कॉम्पिटिशन्स होते थे अलग अलग, उसमें वो पार्टिसिपेट होती थी, चाहे वो ऑल इंडिया रेडियो पे हो, दूरदर्शन पे हो, पार्टिसिपेट होती थी। लेकिन उस उन्होंने शास्त्रीय संगीत की शिक्षा किसी ने नहीं ग्रहण की थी। तो बचपन से उनकी वजह से अ, मुझे वे शास्त्रीय संगीत में रुचि उत्पन्न हो गई। लेकिन घर में, चाहे हमारे पूरी फैमिली में बहुत बड़ा परिवार है, कोई म्यूजिक फुल टाइम म्यूजिक यानी कि म्यूजिक में कोई नहीं, तो सबको रुचि है, सब लोग सुनते हैं, कुछ भजन भी गाते हैं, लेकिन स- ऐसी शिक्षा किसी ने नहीं ग्रहण की थी।
और आप तो आ, मतलब आप जिस जिस पहले सवाल के जवाब में आपने Goa के जिस हिस्से का जिक्र किया, आ, Goa से ही रिश्ता रहा पंडित जितेंद्र अभिषेकी जी का भी, और उन्होंने तो जो शास्त्रीय संगीत की दुनिया में जितना प्यार, जितना सम्मान, जितनी शोहरत और सम्मान तो मतलब बहुत ही ज्यादा, पंडित जी का तो इतना सम्मान है, मैंने कलाकारों में, उनके शिष्यों में, उनके जो समकालीन कलाकार हैं उनमें भी।
जी जी जी।
आपको कभी सौभाग्य मिला उनको सुनने का एकदम लाइव आमने सामने से?
लाइव मतलब हम तो पंडित जितेंद्र अभिषेकी जी के भक्त है। Goa में ऐसा है, Goa की परंपरा तो महान है, जैसे कि अम, अंजनीबाई मालपेकर, केसरबाई केरकर, मोगूबाई कुर्डीकर, खापरूमाम पर्वतकर, ये सभी लोग Goa से हैं। और पंडित जितेंद्र अभिषेकी तो Goa में हर साल आते हैं। एक बात हमें, आपने पंडित जी का जिक्र किया, उनका उल्लेख किया, तो मैं 1994 में एक बार उनका कार्यक्रम था। क्या होता है कि Goa में, जैसे कि मैंने पहले बताया कि आध्यात्मिक वातावरण होने के कारण भजन सप्ताह रहता है। पूरे सात दिन मंदिर में अखंड चौबीस घंटे संगीत चलता है, यानी कि कोई भजन होता है, और लास्ट दिन उसके समारोह के कार्य कार्यक्रम के लिए ऐसे अ, महान कलाकारों को आमंत्रित किया जाता था और उनके कार्यक्रम रहते थे। अभी भी वो परंपरा कायम है। तो एक बार पंडित जी वहां पे आए थे, उनका लाइव गाने का, उनकी तबीयत थोड़ी खराब हो गई, लाइव गाने का मौका नहीं मिला मुझे। लेकिन 95 के बाद Kala Academy Goa जैसे कि हर साल अलग-अलग महोत्सव आयोजित करती है, अलग-अलग कॉम्पिटिशन्स आयोजित करते हैं। तो एक बार पंडित जी का वर्कशॉप था, तो उस वर्कशॉप में उनका आशीर्वाद प्राप्त करने का मौका मिला और उनका थोड़ा गाना सुनने का मुझे मौका मिला। लेकिन पंडित जी का, जैसे कि मैंने पहले कहा, कहा कि हम लोग उनके भक्त हैं, पंडित जितेंद्र अभिषेक, तो उनका एक ही बार मुझे लाइव गाना सुनने का मौका मिला। लेकिन उनके शिष्य परिवार चाहे वो उनके सुपुत्र पंडित शौनक जी अभिषेकी, बाद में उनके शिष्य परिवार जैसे कि उनके बुजुर्ग शिष्य वसंतराव जी मराठे और मेरे जो गुरु जी प्राचार्य पंडित कमलाकर जी नाइक, वो भी उनके शागिर्द थे, उन्होंने उनसे शिक्षा प्राप्त की थी। लेकिन इस परिवार का मुझे आज तक आशीर्वाद मिलता रहा। उनसे कुछ मैं, उनके जो शागिर्द है पंडित वसंतराव जी मराठे, उनके कुछ बंदिशें भी उन्होंने मुझे सीखे। मेरा ऐसा मानना है कि प्रत्यक्ष रूप से अगर मैं पंडित जी का बहुत गाना नहीं सुन पाया तो उनका रिकॉर्डेड म्यूजिक मैं बहुत सुनता हूँ और उनके शिष्य परिवार का मुझ पे बहुत ही आशीर्वाद है, ऐसा मैं मानता हूँ।
बिल्कुल, और ये प्रश्न इसीलिए मैंने पूछा भी क्योंकि उन्नीस सौ अट्ठानबे निन्यानवे के आसपास उनका निधन हुआ था, तो मुझे लगा था कि कभी ना कभी और, और ये तो, ये तो तय है कि अगर कोई Goa में संगीत की परंपरा से जुड़ा हुआ है तो उसके लिए पंडित जितेंद्र अभिषेकी किसी भगवान से कम नहीं है।
जी जी।
और जिस तरह का वाकई जो बार-बार मैं शब्द इस्तेमाल कर रहा हूं कि जिस तरह का स-, सम्मान उनको मिलता है, मतलब ताउम्र जिन्होंने अपने शिष्यों को सिखाया और उनसे एक रुपए भी फीस नहीं ली, ये तो खैर एक बहुत ही छोटी सी बात है, उनके, उनके व्यक्तित्व का एक बहुत छोटा सा पहलू है, लेकिन जिस, आ, धीर गंभीर संयमित तरीके से उन्होंने संगीत को साधा, निसंदेह वो भारत की जो अद्भुत कलाकारों की जो फेहरिस्त है, जो महान कलाकारों की फेहरिस्त है, उसमें बहुत, अ, आगे हैं।
जी जी।
और इसीलिए मैंने आपसे ये प्रश्न पूछा क्योंकि मुझे बिल्कुल अंदाजा था कि परोक्ष या अपरोक्ष तौर पर आप उनसे, अ, जुड़े जरूर होंगे। खैर, अ, अ, Rupesh, अभी आपसे जैसे हम लोग बात कर रहे थे और हमने शुरुआत में कहा कि आपने आनंद जी से जो बता रहे थे आपकी तबला सीखना शुरू किया, फिर आपने Prakash Korgaonkar जी से भी तालीम ली, और हम Raaggiri की इस इंटरव्यू सीरीज में अपने कलाकारों से हमेशा ये गुजारिश करते हैं कि अपने गुरुओं के बारे में विस्तार से बताएं, क्योंकि ये जो गुरु हैं और जो आपको समय-समय पर समय देकर आपके अंदर के कलाकार को गढ़ते हैं, तैयार करते हैं, उनका योगदान आप जीवन भर भूल नहीं सकते हैं।
जी। जी।
तो आप भी अपने गुरुओं को सिलसिलेवार तरीके से हमसे हमें बताइए कि जब आपने शुरुआत में तबला सीखा, फिर कैसे संगीत की तरफ आए, फिर किन-किन गुरुओं ने आपको गढ़ा, उन सबको याद करने का समय है, उन्हें बताइए, उनके बारे में बताइए।
जी। ऐसा है कि हमारे गांव में 1986 में स्वामी विवेकानंद जी के नाम से एक संस्था का निर्माण हो गया, स्वामी विवेकानंद स्मृति संघ।
Goa के अभी के बहुत बड़े जाने माने एनवायरमेंटलिस्ट, उस टाइम वो फुल टाइम रिपोर्टर थे, तो उनके वो संस्थापक है उस संस्था के, उनके माध्यम से बहुत सारे ऐसे यूथ एक साथ हो गए और उन्होंने वो स्वामी विवेकानंद स्मृति संघ का निर्माण किया। और मेरे तरह के जैसे बच्चे हैं उनको इकट्ठा करके उन पर अच्छे संस्कार होने चाहिए। कुछ ना कुछ, कोई बच्चा है वो अच्छा स्टोरी टेलिंग में है, कोई ड्रामा में है, कोई फोक म्यूजिक का बहुत उसको ज्ञान है, किसी को म्यूजिक में रुचि है, किसी को खेल में रुचि है। तो उन्होंने क्या किया कि इस सब बच्चों को इकट्ठा करके हर साल उनका कुछ ना कुछ कल्चरल प्रोग्राम रहता था। हम जब स्कूल में थे तो उसी संस्था के माध्यम से हर साल कुछ ना कुछ परफॉर्म करते थे और उन्हीं के माध्यम से Bal Bhavan society of India का Goa में जो ब्रांच है, तो उनके हर गांव में बाल भवन के विविध केंद्र की स्थापना हो गई। जैसे कि हमारे Goa के पहले मुख्यमंत्री भाऊ साहेब बांदोडकर जी ने शिक्षा सभी गांव में होनी चाहिए, इसलिए हर गांव में स्कूल होना चाहिए, हर बच्चों के पास शिक्षा मिलनी चाहिए, इस हिसाब से उन्होंने सभी गांव में स्कूल निर्माण किया। उनके बाद प्रताप सिंह राणे जी और उनकी जो वाइफ थी विजया देवी जी राणे जी, उन्होंने बाल भवन का वो जो अध्यक्षा थी, तभी सभी रिमोट एरिया में बाल भवन केंद्र पूरे Goa में उन्होंने स्थापित किए। और उसी बाल भवन केंद्र Keri में हमारे जो पंडित Anand Mhaskar जी, जो मेरे पहले गुरु थे, उनके पास मैं तबला सीखने लगा। Anand Mhaskar, पंडित प्रभाकर चारी, आपने पंडित रविंद्र चारी जो फेमस सितारिस्ट है उनका नाम सुना रहेगा, उनके पिताजी जो पंडित यशवंतराव जी केरकर जी के शागिर्द थे, उनसे उन्होंने शिक्षा प्राप्त की। Anand Mhaskar जो मेरे गुरुजी थे, वो कम से कम डेली 50 किलोमीटर्स ट्रेवल करके पेंजिम में, पणजी में जाते थे। उनसे उन्होंने चारी मास्टर, चारी मास्टर जी से उन्होंने शिक्षा प्राप्त की। तो वो बाद में बहुत जगह पे मतलब भजन कीर्तन संगीत नाटक में बजाते थे। और जहाँ बाल भवन में उनको मतलब वो सिखाने के लिए उनको नियुक्त किया गया, तो उनसे मैं तबला सीखता था। और उनका संगीत में रुचि मतलब वो सिर्फ तबला ही नहीं सिखाते थे। अगर बच्चा कोई अच्छा गाता है, अगर कोई बच्चा अच्छा मंजीरी संगत करता है, तो वो उस बच्चे को प्रेरित करते थे कि आगे चल के तुम इसका शिक्षण ले लीजिएगा, ऐसा करके वो प्रेरित करते थे। और मैं एक बार क्या हुआ कि बाल भवन के माध्यम से हमारे बाल भवन के, के जो पूरी लड़कियां हैं उनका एक संगीत नाटक का निर्माण हो गया और पूरे आर्टिस्ट जो थे पूरी लड़कियां ही थी। तो उस नाटक को साथ संगत हमारे गुरुजी Anand Mhaskar करते थे, तो उनको मंजीरा बजाने वाला चाहिए। और ऐसा है Goa में घर में संगीत है, मंदिर में संगीत है, सभी बच्चे सभी लोग मंजीरी अच्छी तरह से बजा लेते हैं, ये वो भूमि का ही संस्कार है। तो मैं, आ, आ, मैं थोड़ा बहुत उनके साथ मंजीरा, जिसको हम टाल कहते हैं, वो बजाता था। तो उनको समझ में आ गया कि इस बच्चे में कुछ तो मतलब, आ, अम, ताल वो मंजीरा अच्छी तरह से बजा लेता है। तो उन्होंने मुझे अपने साथ जहाँ जहाँ पे वो प्रोग्राम होते थे, जहाँ जहाँ पे वो नाटक की पेशकश होती थी, उस नाटक में मैं उनके साथ मंजीरी बजाने के लिए जाता था। इसी तरह उन्होंने मुझे शास्त्रीय संगीत शिक्षा लेने के लिए भी प्रेरित किया। तभी कुछ दिनों बाद जिसका, जिनका आपने जिक्र किया, मेरे दूसरे गुरुजी प्रकाश जी Korgaonkar, वो actually harmonium teacher, as harmonium teacher उन्होंने ज्वाइन किया था, लेकिन उनका गला बहुत ही अच्छा था, वो अच्छी तरह से भजन गाते थे। उनसे मैंने डायरेक्ट क्लासिकल मतलब शास्त्रीय संगीत की शिक्षा की शुरुआत नहीं की। वो जो कुछ भी है मतलब जैसे कि, अ, भजन, अभंग, निर्गुणी भजन है, वो सिखाते थे। उसी टाइम हमारे गांव में, अ, अशोक जी नावेलकर, उनसे एक, मैं, मैं, मैंने भी थोड़ी बहुत तबले की, अ, शास्त्रीय शिक्षा मैंने ग्रहण की। ये सभी जो मेरे गुरु थे वो सभी बच्चों को ऐसे ही कहते थे कि जो तुम अभी सीख रहे हो आगे चल के तुमको अच्छी शिक्षा ग्रहण करनी है, इसलिए तुमको अच्छा रियाज होना चाहिए, अच्छ-, अच्छी तरह से तुम जो कुछ भी सीख रहे हो उस पर विचार कीजिएगा। और इसी माध्यम की वजह से मैं आगे चलकर, अ, शास्त्रीय संगीत की शिक्षा, अ, बहुत ही अच्छी ग्रहण कर सका।
और उसके बाद भी कई गुरुओं का आपको आशीर्वाद मिला, मतलब जिन दो गुरुओं का, हाँ, उनके बारे में भी बताइए हमारे सब्सक्राइबर्स को।
जी, जी, जी। जी, क्या हुआ कि मैं 92 में Anand Mhaskar जी ने मुझे, वो हर जगह पे साथ संगत करते हैं ना, तो Goa में बहुत सारे ऐसे कीर्तनकार, मतलब मंदिरों में कीर्तन होता है, तो मैं मंजीरी अच्छी तरह से बजा लेता हूँ और मेरा गला भी अच्छा है, इसलिए उन्होंने क्या सोचा कि एक बार, अ, मुंबई दूरदर्शन के लिए एक प्रोग्राम फिक्स हुआ था। उस टाइम Goa में पूरा दूरदर्शन सेंटर इस्टेब्लिश नहीं हुआ था, तो मुंबई दूरदर्शन से ही, अ, कम से कम 15 टू 20 मिनट्स का एक प्रोग्राम वो चलाते थे।
वो मराठी में था, मुंबई दूरदर्शन के। तो एक प्रोग्राम डिजाइन किया, जैसे कि मैंने पहले जिक्र किया था स्वामी विवेकानंद स्मृति संघ, उन्होंने डिजाइन किया और ऐसा मेरे गुरुजी को लगा कि इस बार इस बच्चे को हम कीर्तन एक 10 से 15 मिनट का एक कीर्तन उससे मतलब करवा लेंगे। तो मेरे गुरुजी Anand Mhaskar, महाराष्ट्र Goa के बहुत बड़े जाने माने कीर्तनकार, हरिभक्त परायण दत्तदास बुआ घाग, बहुत ही फेमस थे। तो उनके साथ उन्होंने बहुत बजाया था, मतलब तबला संगत की थी। तो उनकी एक कैसेट और उस उन दिनों में बहुत ही फेमस थी, उनके 3-4 रिकॉर्डिंग्स बहुत फेमस थे। उन्होंने हमारे जो राजेंद्र केरकर जी थे, जो, जो मुझे बचपन से उनकी वजह से मैं अभी जो कुछ कर रहा है वो मेरे उनकी वजह से, तो उनको बोला कि इस बच्चों को हम कीर्तन 10 से 15 मिनट कीर्तन उनसे, उससे तैयार करवाएंगे। और उन्होंने भी विषय ही बोला कि कीर्तन में क्या रहता है, पूर्व रंग में अगर एक संतों का अपने जैसे कि हमारे संत है तुका, संत तुकाराम, संत ज्ञानेश्वर, उनका एक अभंग रहता है, उस पर निरूपण रहता है, प्रवचन रहता है। और उत्तरांग में, उत्तरंग जिसको कहते हैं, उसमें एक स्टोरी रहती है रिलेटेड टू पूर्वरंग। तो उन्होंने क्या किया कि वो घाघ बुआ जो थे उनकी एक कैसेट प्रचलित थी, उसी के आधार पे राजेंद्र जी केरकर जी ने बहुत ही अच्छी तरह से एनवायरनमेंट, अभी जो कुछ भी चल रहा है, प्रकृति का नाश विनाश चल रहा है, उसी के माध्यम से उन्होंने कीर्तन लिखा और वो मैंने प्रेजेंट किया दूरदर्शन के प्रोग्राम में। वो, वो प्रोग्राम दूरदर्शन का तो रिकॉर्डेड हो गया, टेलीकास्ट भी हो गया। बाद में क्या हुआ कि हर साल गणेश उत्सव Goa महाराष्ट्र में तो बहुत ही पॉपुलर होता है, तो गणेश उत्सव में हमारे बच्चों के सब जगह पे प्रोग्राम होते थे। तो ऐसा लगा उनको कि गणेश उत्सव के माध्यम से ही चलिए हम जो कुछ भी दूरदर्शन के लिए प्रोग्राम किया था जैसे कीर्तन का, तो उसी के माध्यम से अभी वो गणेश उत्सव के प्रोग्राम में ही इसका हम कीर्तन रखेंगे, रखेंगे। और उसी तरह लाइव परफॉर्मेंस में गणेश उत्सव के प्रोग्राम में कीर्तन, बाद में नाट्य संगीत, भजन होने लगा। और बहुत ही लोगों को, इतना सा छोटा बच्चा, मतलब 10-12 साल का बच्चा 15-20 मिनट में कीर्तन करता है, लोगों की लोगों को बहुत ही अच्छा लगता है। और उसी वजह से मुझे बहुत सारे गांव में आमंत्रित किया जाता था। छोटा सा बच्चा कीर्तन करता है और घाघ बुआ जो गाते हैं उनकी जो स्टाइल है वो फॉलो करता है, इसलिए बहुत सारे मंदिरों में भी मुझे आमंत्रण मिलते थे। मैं जाता था स्कूल में भी, स्कूल, स्कूल से भी। और एक बात कहनी है कि बच्चा कीर्तन कर रहा है इसलिए मुझे बहुत सारे स्कूल में शारदोत्सव का प्रोग्राम होता था, वहां पे बहुत सारे स्कूल में भी मुझे इनवाइट किया जाता है।
और एक बार मुझे मौका मिला कि 92 में हमारे यहाँ पे गोमंतक मराठी अकादमी है Goa में, तो वहाँ पे तत्कालीन अध्यक्ष श्री शशिकांत जी नार्वेकर थे। तो उन्होंने अकादमी के मानद अधिसदस्यत्व वो प्रदान करते थे हर साल, जैसे कि बहुत बड़े-बड़े आर्टिस्ट Goa के, Goa में रह रहे हैं, Goa से बाहर रह रहे हैं। तो 92 में आशाताई भोसले जी, फेमस जो सिंगर है, प्लेबैक सिंगर है, उनको मानद अधिसदस्यत्व प्रदान किया था। बाद में Prafulla ji Dahanukar fine artist famous थी वो, उनको भी आमंत्रित किया था, मानद अधिसदस्य दिया था। तो उस टाइम उन्होंने मेरा कीर्तन और, और दो जो मेरे प्रोग्राम थे वो सुनकर उन्होंने हमें आमंत्रित किया था। तो आशाताई भोसले जी ने मेरा कीर्तन सुना, मेरा गायन सुना, वो बहुत ही प्रभावित हुई। और बाद में Prafulla ji Dahanukar इतनी प्रभावित हो गई कि उन्होंने तो अपने पर्स में से निकाल के, मैं, हम मराठी में बोलते हैं, मैं मराठी कोकणी में बोलते हैं ना कि मैं, मैं तुला काय देऊ रे, मैं, मैं तुम्हें क्या दूं, तुम इतनी उच्च छोटी उम्र में अच्छी तरह से गाते हो। तो उन्होंने अपने पर्स में से एक उनके पास हमेशा रहता था, एक गणेश जी का छोटी मूर्ति थी, वो मुझे निकाल के दे दी। और अब उस जमाने में 500 रुपये की नोट उन्होंने मुझे निकाल के दे दी और मुझे बोला कि ऐसे ही तुम मेहनत करो। और प्रोग्राम खत्म होने के बाद मैं आशा जी को मिलने गया उनके आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए। तो उस टाइम बहुत ही हमें भी क्रेज थी कि बड़े-बड़े आर्टिस्ट आते हैं तो हम डायरी लेके जाते थे उनके सामने। तो आशा जी, जी ने मुझे बुलाया, बिठाया और डायरी में लिख लिया कि मराठी में लिखा था, खूब मेहनत कर जरूर नाम मिलेल, यानी कि बहुत ही मेहनत करो नाम जरूर मिल जाएगा। और उन्होंने बोला था कि आ, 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 गाते समय मुझे याद है माइक्रोफोन कैसा होना चाहिए, माइक्रोफोन का इस्तेमाल कैसा होना चाहिए, और माइक्रोफोन ना गाते समय मतलब आ, अपना आवाज और अपना गला मुंह कैसे माइक्रोफोन हैंडल करना चाहिए, उस टाइम उन्होंने बोली थी। तो मेरे, मैंने आज भी वो मतलब उनका हस्ताक्षर में जो ऑटोग्राफ है, जो कुछ भी लिखा है वो मैंने संभाल के रखा है। जब भी पढ़ता हूँ तो वो पढ़ने के बाद मुझे और ऊर्जा प्राप्त होती है। ऐसा वो आगे चल के मतलब प्रोग्राम और बहुत सारे बुजुर्गों का आशीर्वाद मिलता ही रहा। लेकिन ये सब मेरे जो गुरुजी है उनके आशीर्वाद से ही मुझे आज तक बहुत ही सौभाग्य की बात है कि बहुत सारे बड़े कलाकारों ने मुझे आशीर्वाद दिया है, ये मेरा मानना है।
बिल्कुल सही बात कह रहे हैं आप, ये आपका सौभाग्य है और घाघबुआ जैसे प्रतिष्ठित कलाकारों ने तो आपको बहुत स्नेह दिया, इसमें कोई दो राय नहीं है। अच्छा Rupesh जी, ये भी बताइए कि परिवार में इमीडिएट कोई परंपरा संगीत की एज सच नहीं थी, जैसा हम लोग शुरुआत में इस इंटरव्यू के बात कर रहे थे।
जी जी जी
बावजूद इसके जब आपने ये तय किया कि प्रोफेशनल, अब इसको प्रोफेशनली पिक करना है, शास्त्रीय संगीत से को ही प्रोफेशन के तौर पर चुनना है, वो कैसे आपने फैसला किया?
जी। मेरे पिताजी, उन्होंने तो शास्त्रीय संगीत की मतलब शिक्षा ग्रहण कहीं क, क, की नहीं थी, लेकिन उनको म्यूजिक अच्छा लगता था, ड्रामा अच्छा लगता था। म- जैसे कि होली के त्योहार में बहुत सारे फोक फेस्टिवल होते थे, उनमें वो पार्टिसिपेट होते। मेरी माताजी बहुत अच्छी मतलब वो गुनगुनाती थी, कभी-कभी वो गाती भी थी पुराने सॉन्ग्स, जैसे कि पुराने मराठी फिल्म सॉन्ग्स है, भक्ति संगीत है, वो गाती थी।
हम्म।
लेकिन जैसे कि मैंने पहले जिक्र किया राजेंद्र जी केरकर, मेरे पहले मेरे बड़े भैया, मेरी बहन उनके संपर्क में थी, उनके ग्रुप में मतलब जो संस्था है उनमें वो प्रोग्राम में पार्टिसिपेट हो। धीरे धीरे उनका हाथ पकड़ के मैं भी उनके घर में जाता था और उन पे पूरा विश्वास था। अभी भी बहुत सारे बच्चे उनके घर में रह रहे हैं, सीख रहे हैं। चाहे वो कुछ ऐसे बच्चे हैं कि उनको बहुत ही मतलब फाइनेंशियल असिस्टेंट चाहिए चाहिए रहता है, वो केरकर जी उनको घर में रख के उनको फ्री मतलब कुछ वो उनसे मतलब उनका मानना है कि जो कुछ भी है वो भगवान ने दिया, तो ऐसे बच्चों को हम पढ़ाना चाहिए, ऐसे बच्चों को आगे लाना चाहिए। और मेरे पिताजी और माताजी का उन पे बहुत ही विश्वास था, ये हमारे बच्चों को लेके जा रहे हैं तो कुछ ना कुछ तो अच्छा ही रहेगा। बाद में ऐसा हो गया till eight standard, eight to nine standard में मतलब हम सभी, मेरे भैया भी बहन भी, तो हम सभी पढ़ाई में मतलब जैसे कि स्कूल में भी फर्स्ट आते थे। तो ऐसा नहीं था कि सिर्फ म्यूजिक और कल्चरल एक्टिविटीज में भी हम पार्टिसिपेट करते हैं। टिल नाइन स्टैंडर्ड मेरा ऐसा मानना तो मैं तो पूरा एकदम मतलब एमबीबीएस के लिए जाऊंगा, ऐसा मेरा मानना था। लेकिन नौवीं के बाद ऐसा हो गया कि बहुत सारे मतलब म्यूजिशियंस, म्यूजिक रिलेटेड फ्रेंड्स मिलते रहे, कुछ ना कुछ मिलता हो गया, प्रोग्राम होते जा रहे थे और म्यूजिक में बहुत रुचि उत्पन्न हो गई। और घर में भी, भी कभी ऐसा नहीं बोला था कि तुम ये मत करो, म्यूजिक मत करो। पहली एक बात थी उनको, मैं क्या कर रहा हूँ अभी तक, अभी तक मेरे पेरेंट्स है, मतलब अभी तो पिताजी मेरे गुजर गए, माता जी है, तो उनको मालूम नहीं था कि ये म्यूजिक कर रहा है, लेकिन एक्चुअली क्या कर रहा है, क्लासिकल सिंगिंग कर रहा है, मतलब यानी कि क्या, वो अभी तक मालूम नहीं होगा। क्योंकि तो मेरे पिताजी मतलब चौथी स्टैंडर्ड वो पास थे, लेकिन वो अच्छी कारागिरी करते थे। He was a carpenter, बहुत ही अच्छा वो काम करते थे। और माताजी तो she is house wife है, और वो तो उन्होंने स्कूल में शिक्षा ग्रहण ही नहीं की। पहली पहली कक्षा वो पढ़ी थी, लेकिन उनको थोड़ा बहुत पढ़ने के लिए आता, लेकिन उनको मालूम नहीं है कि प्योरली क्लासिकल गा रहा हूँ यानी कि क्या गा रहा हूँ, लेकिन ये गा रहा है हमारा बेटा, ऐसा उनको मालूम है। बाकी सभी को, परिवार वालों को तो मालूम है, बाद में उनको पता चला म्यूजिक सीख रहा है। ऐसी ये मतलब ऐसा ही सफर आगे आगे चलता है वो।
बिल्कुल, ये सफर और आगे ऐसे ही चलता भी रहे और इसमें और मजबूती आए, आप और सशक्त गायन करें, आपकी सहजता यूं ही रहे।
जी जी जी
और मैं जो सब्सक्राइबर्स इस इंटरव्यू को देख रहे हैं उनको बता दूं कि जिस जिस सहज तरीके से Rupesh जी बात कर रहे हैं उसमें बस ये जानकारी डालना जरूरी है कि 2016 में बहुत ही प्रतिष्ठित जो सम्मान है भारत सरकार का, मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर का, बिस्मिल्लाह खां युवा पुरस्कार, वो ये दिखाता है कि कलाकार जिस रास्ते पर चल रहा है वो रास्ता सही है, वो आपको मिल चुका है। तो इस इस उम्मीद पर इस इंटरव्यू को खत्म करते हैं कि आगे भी इस तरह की पुरस्कारों की, प्यार की, सम्मान की झड़ियां आपके ऊपर लगी रहेंगी। बहुत ढेर सारी शुभकामनाएं और बहुत बहुत धन्यवाद।
जी, आपको भी बहुत सारी शुभकामनाएं, धन्यवाद। आपने मुझे आमंत्रित किया, मेरे गुरुओं के बारे में कुछ आपके सामने मैं उनकी उनके ही आशीर्वाद से आपके सामने मैं आपके दर्शकों के सामने रख सका हूँ, इसलिए मैं बहुत बहुत आपका आभारी हूँ।
बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद। धन्यवाद।
सो ऐसो ऐसो ला ला ना के ऐसो ला ला ना के संग के सखी कैसे के करिए ला ला ना ला ला ना सगे करिए करिए वरिए सखी करिए वरिए सो लाल ना के संग सखी कैसे के करिए करिए सखी करे कैसा की करे कैसा की करे भरी सो लालन के संग कैसे के करे। करे भरे करे जो लालन के संग सखी कैसे के करे करे भरे करे भरे ऐसो लालन गे ग ग गे ग रे ग स गे ग स गे करे करे भरे जो लालन करे भरे करे भरे जो लालन गे संग सखी कैसे करे।